नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों आज हम एचपी में हुई देखिए lt tet की जो परीक्षा थी उसके बारे में डिस्कस करेंगे और इसमें हम पूरा का पूरा जो क्वेश्चन पेपर है उसको डिस्कस करेंगे। और मेरे पास यहाँ पर बी सीरीज़ का पेपर है दोस्तों, अगर आपके पास बी सीरीज़ का है तो ठीक है, नहीं तो आप अपनी आंसर की के साथ या अपने जो क्वेश्चन के साथ इसको मैच कर लीजिएगा। और यहाँ पर हम टोटल जो कंप्लीट आपका बी सीरीज़ का क्वेश्चन है या lt tet का जो क्वेश्चन है देखिए उसको देखेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा यहाँ पर पार्ट रहेगा वो रहेगा section one Hindi course of graduation level जो है देखिए इसको हम सबसे पहले यहाँ पर करने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अगर आपको इसमें कुछ भी त्रुटि रहती है या फिर आपका कुछ डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन पर जाकर बता सकते हैं। और इससे पहले हमने lt tet की कंप्लीट तैयारियां करवाई थी, अगर वो स्टूडेंट्स देख रहे हैं तो उनके साथ भी अगर कुछ दिक्कत है, मतलब कुछ प्रश्नों में डाउट्स हैं, तो आप लोग भी मुझे कह सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन हम जानने की कोशिश करेंगे कि इसका उत्तर क्या है। तो डिप्टी कलेक्ट्री किस कहानीकार की कहानी है? तो देखिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर तीन, विकल्प नंबर सी इसका सही होगा, अमरकांत की जो कहानी है डिप्टी कलेक्ट्री। दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। देखिए सोन मछली किसकी कविता है? तो सोन मछली जो कविता है देखिए ये है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की। तो विकल्प नंबर ए इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था। चलिए प्रश्न संख्या तीन है देखिए, छायावाद की समय सीमा निम्न में से कौन सी है? तो 1918 से 1938 तक के आसपास का जो समय माना जाता है यही छायावाद का समय है। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या चार, यहाँ पर निम्न में से कौन प्रगतिवादी काव्यधारा के प्रमुख कवि नहीं हैं? तो देखिए प्रगतिवादी काव्यधारा के कवि जो नहीं है वो हैं अज्ञेय। अज्ञेय हैं आपके प्रयोगवाद के प्रवर्तक, ठीक है। तो विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, कविता शब्दों की अदालत में खड़े बेकसूर आदमी का हलफनामा है। तो प्रश्न नंबर जो पांच देखिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था सुदामा पांडे धूमिल, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होना चाहिए था। अगर आपको लगता है दोस्तों इसका कुछ प्रश्न और उत्तर और है तो आप वो भी मुझे बता सकते हैं। मेरे अनुसार इस प्रश्न का जो उत्तर है वो धूमिल होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए लालपान की बेगम कहानी के कहानीकार। तो लालपान की बेगम जो है देखिए फणीश्वरनाथ रेणु की प्रसिद्ध कहानी है, तो इसको भी आप देख लीजिए एक बार, इसका फणीश्वरनाथ रेणु सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए सिद्धों की संख्या कितनी मानी गई है? तो सिंपल और साधारण से प्रश्न इसमें रखे गए थे सारे के सारे, ज़्यादा मुश्किल प्रश्न इसमें नहीं पूछे गए। तो सिद्धों की संख्या चौरासी मानी जाती है। और आठवां प्रश्न है देखिए खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है? तो खड़ी बोली का जो दूसरा नाम है देखिए ये है आपका कौरवी, ठीक है। तो कौरवी इसको क्या कहा गया है, कौरवी उसका दूसरा नाम है खड़ी बोली का। और ये सारे प्रश्न हमने लगभग डिस्कस कर लिए थे जब हम lt tet वालों को कोचिंग दे रहे थे, तो वहाँ पर हमने पूरा इसके बारे में बताया हुआ था, जो भी आपकी बोलियाँ हैं और जि, जिस लेवल के ये प्रश्न थे, ये सारी चीज़ें लगभग कहीं ना कहीं हमने डिस्कस की हुई थी।
और यहाँ पर हम जल्दी जल्दी इनको बता रहे हैं दोस्तों, क्योंकि आप सब लोगों को अपने आंसर ही जानने हैं, तो ज़्यादा इनको एक्सप्लेन नहीं करेंगे। जिन जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए एक शब्द है अकिंचन, तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए यहाँ पर प्रश्न संख्या दस, रंगमंच में पर्दे के पीछे के स्थान के लिए एक शब्द। तो देखिए पर्दे के पीछे के स्थान के लिए जो एक शब्द होता है वो होता है आपका नेपथ्य। विकल्प नंबर बी इसका क्या होना, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित पंक्तियां किस कवि की हैं? अंग्रेज रासुख साज सजे सब भारी, पैधन विदेश चली जात यह खवारी। तो यह भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की भारत दुर्दशा से। विकल्प नंबर जो बी है देखिए ये इसका सही उत्तर होना चाहिए। ठीक है, गंगावतरण तथा उद्धव शतक नामक रचनाओं के रचनाकार, तो यह है पंडित जगन्नाथ दास रत्नाकर, जो आपके ब्रजभाषा के कवि हैं द्विवेदी युग के। ठीक है, छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है, तो ये पंक्ति हर बार पूछी जाती है। डॉक्टर नगेंद्र की ये प्रसिद्ध पंक्तियां हैं, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए था। यहाँ पर रामविलास शर्मा इसलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पर अगर विद्रोह नहीं है तब होना था यहाँ पर रामविलास शर्मा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, जूही की कली, पंचवटी, विधवा और भिक्षुक रचनाओं के लेखक कौन हैं? तो ये हैं देखिए आपके सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, उनकी ये कविता है प्रसिद्ध जूही की कली। मादकता, शराब, साकी, मैखाने का सबसे ज़्यादा प्रयोग किस रचना में हुआ है? तो ये आपका मधुशाला में होगा इसका सही आंसर। अगर आपको लगता है कि इन प्रश्नों का उत्तर कुछ और है तो आप वो भी हमें बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में जाके। अगला प्रश्न है देखिए, गीत फरोश नामक रचना के लेखक कौन हैं? तो गीत फरोश भवानी प्रसाद मिश्र, इनकी ये प्रसिद्ध रचना है देखिए, भवानी प्रसाद मिश्र सहजता के जो कवि हैं। अंधायुग नामक प्रसिद्ध रचना के रचनाकार कौन हैं? तो ये धर्मवीर भारती हैं। विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। मैलांचल नामक उपन्यास के उपन्यासकार, तो ये है आपके फणीश्वरनाथ रेणु। विकल्प नंबर जो डी है देखिए ये इसका सही उत्तर होगा, फणीश्वरनाथ रेणु। उन्नीसवां प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है यह पथबंधु था तथा नदी यशस्वी है, तो नामक जो उपन्यास है ये किसने लिखा था? तो इसका देखिए जो सही आंसर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, नरेश मेहता। तो नरेश मेहता के ये प्रसिद्ध उपन्यास हैं, विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। इसके पश्चात देखिए राग दरबारी नामक बहुचर्चित जो उपन्यास है ये किसने लिखा था? तो राग दरबारी के बारे में भी हमने अच्छे से डिस्कस किया था, तो यह है श्रीलाल शुक्ल जी। शिवपालगंज की कहानी है इसमें, विकल्प नंबर बी इसका सही होगा। उसने कहा था नामक कहानी किसने लिखी थी? चंद्रधर शर्मा गुलेरी। और ये प्रश्न तो आप ये मान के चलिए कि ये कॉमन सा प्रश्न है जो टेट और एलटी कमीशन में लगभग इसको ज़्यादा बार इसी प्रश्न को ही पूछा जाता है, तो इसका सही उत्तर था देखिए ये वाला चंद्रधर शर्मा गुलेरी। अगला प्रश्न है देखिए, भारत पाक विभाजन पर आधारित कहानी मोहन राकेश की मलबे का मालिक। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, वापसी नामक कहानी के कहानीकार उषा प्रियंवदा की वापसी, बहुत ही प्रसिद्ध कहानी है उषा प्रियंवदा की ये। सच्ची वीरता नामक निबंध के लेखक कौन है? तो देखिए सच्ची वीरता ये है आपके सरदार पूर्ण सिंह। विकल्प नंबर डी इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था सच्ची वीरता कहानी इन्होंने ही सॉरी निबंध इनका ही है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए यहाँ पर, उत्साह निबंध के रचनाकार कौन हैं? तो उत्साह, तो ये थे आपके रामचंद्र शुक्ल जी, तो रामचंद्र शुक्ल इसका सही आंसर होना था। नेक्स्ट देखिए गतिशील निबंध के निबंधकार, तो गतिशील निबंध के निबंधकार है हजारी प्रसाद द्विवेदी, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। लहरों के राजहंस के नाटककार कौन हैं? तो लहरों के राजहंस मोहन राकेश, विकल्प नंबर डी इसका एग्जैक्ट सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न इसके बाद देख लेते हैं, अगला कौन सा है। प्रश्न संख्या यहाँ पर है देखिए अट्ठाईसवां, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो चौदह सितंबर को मनाया जाता है। ये भी बहुत साधारण सा और कॉमन सा प्रश्न यहाँ पर रखा गया था। इसके अलावा और कौन कौन से हैं देखिए, अगला प्रश्न है तोड़ती पत्थर कविता के रचनाकार कौन हैं? तो तोड़ती पत्थर जो कविता है देखिए, इसके जो रचनाकार हैं वो हैं आपके सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, और ये इनकी प्रगतिवादी कविता मानी जाती है। लहरों के राजहंस ये हमने कर लिया है। यहाँ पर रोटी और संसद कविता के रचनाकार कौन हैं? तो रोटी और संसद के हैं आपके देखिए सुदामा पांडे धूमिल, संसद से सड़क तक में ये संकलित कविता है इनकी। सुषमा तभी नाचेगी जब उसे पूरे पैसे मिलेंगे, इस वाक्य में रेखांकित शब्द की रचना हुई है। देखिए यहाँ पर तब प्लस ही, और इसी तरीके का प्रश्न आप एक देखते हैं, पिछले कल पूछा गया था, जो आपका जेबीटी टेट की परीक्षा हुई थी वहाँ पर यह प्रश्न रखा गया था, ठीक है। तो इसका सही उत्तर होगा देखिए तब प्लस ही, विकल्प नंबर बी। अगला प्रश्न है देखिए, तोड़ दो या क्षितिज मैं भी देख लूं उस ओर क्या है। तो ये पंक्ति किसकी है? ये महादेवी वर्मा जी की पंक्तियां हैं। फिर विकल है प्राण मेरे, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होगा। निम्न में से किस कृति को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है? तो देखिए ज्ञान ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है ये पूछा गया था, तो इसको आपने फोकस करना था। यहाँ पर तमस्था भीष्म साहनी की जो रचना है इस पर इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, जबकि जो तीन रचना है इस पर इनको ज्ञानपीठ थे, ठीक है। अरे यायावर रहेगा याद किस विधा की रचना है? तो ये यात्रा वृतांत है, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर है, ठीक है। कबीर को वाणी का डिक्टेटर, तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा था, और ये सारे प्रश्न हमने लगभग डिस्कस किए हुए हैं। संकर शब्द कौन सा था? सील बंद। देखिए सील आपका अंग्रेजी का है, बंद आपका हिंदी का है, तो दोनों को मिलाकर के जो शब्द बनता है वो क्या है आपका? सील बंद। तो इसमें आप जाना था आपका विकल्प नंबर ए सही आंसर, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा कवि अष्टछाप का नहीं है? तो अष्टछाप के जो कवि नहीं थे ये थे आपके रैदास। तो रैदास किसके थे? ये थे आपके संत काव्यधारा के कवि। आदिकालीन काव्यधारा में उपलब्ध नहीं है, तो आदिकालीन काव्यधारा में आपको सिख साहित्य देखने को नहीं मिलता है, बाकी सभी साहित्य में यहाँ पर देखने को मिलता है। कवि कुछ ऐसी तान सुनाओ जिससे उथल पुथल मच जाए, पंक्तियाँ किसकी हैं? तो ये जो पंक्तियाँ हैं देखिए ये है बालकृष्ण शर्मा नवीन जी की, है ना, विप्लव गायन से। इसके अलावा यहाँ पर फणीश्वरनाथ रेणु के मैला आंचल में क्या विशेषता है? प्रश्न संख्या चालीस चालीसवां है देखिए, फणीश्वरनाथ रेणु के मैला आंचल में क्या विशेषता है? तो यहाँ पर ठेठ जो देशीय देशीयता ये आंसर हो सकता है इसका, क्योंकि ग्रामीण अंचल की बात की गई है या फिर जीवन दर्शन को भी दिखाया गया है यहाँ पर, तो ए या बी में से एक प्रश्न एक जो है इसका सही उत्तर होगा।
मधुमालती के लेखक कौन है? तो मधुमालती के हैं आपके देखिए मंझन, मंझन की मधुमालती है, मनोहर इसके नायक हैं। भोजपुरी मूलतः किस प्रदेश की बोली है? तो यह है आपका बिहार प्रदेश की, ठीक है, विकल्प नंबर बीस का सही होगा। कृष्ण काव्य की अपार संपदा किस भाषा में है? तो ब्रज भाषा में ही हमें अधिकतर जो कृष्ण काव्य देखने को मिलता है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए फोर्टी फोर, मैं सत्य कहता हूँ सुखे सुकुमार मत जानो मुझे, यमराज से भी युद्ध में प्रस्तुत सदा जानो मुझे। उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा रस है? तो इसमें वीर रस, ठीक है, या फिर कुछ और होगा तो आप मुझे वो भी बता सकते हैं, या करुण रस की बात की गई है यहाँ पर। मैं सत्य कहता हूँ सखे सुकुमार मत जानो मुझे, यमराज से भी युद्ध में प्रस्तुत सदा जानो मुझे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए संचारी भावों की संख्या कितनी है? तो संचारी भावों की संख्या है तैंतीस, विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए यहाँ पर रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सोन पानी गए उबरे मोती मानुस चून। तो इसमें कौन सा अलंकार है आपका? देखिए अलंकारों से रिलेटेड भी हमने आपकी कंप्लीट जो एक लेक्चर इसमें हमने प्रोवाइड किया था, वहाँ पर हमने इन सब चीज़ों को अच्छे से वहाँ पर डिस्कस किया हुआ था। तो इसमें कौन सा अलंकार था जो आपका रहीमन पानी राखिए में, देखिए यमक, श्लेष, वक्रोक्ति या फिर आपका जो उपमा अलंकार इसमें है। तो इसमें देखिए कौन सा अलंकार था इसका, आप मुझे बता सकते हैं इस प्रश्न का उत्तर क्या हो सकता है। रहीमन पानी राखिए, तो इसमें था आपका श्लेष अलंकार, हालांकि हमने ये डिस्कस किए थे देखिए, है ना, श्लेष अलंकार। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पर देखते हैं। देखिए कुकुरमुत्ता किसकी रचना है? तो कुकुरमुत्ता जो रचना है देखिए निराला की है, प्रसिद्ध रचना है ना, मुक्तिबोध की भी नहीं है, नरेश मेहता की नहीं है, और ये सारे हमने डिस्कस किए हुए हैं। नलिन विलोचन शर्मा तथा केसरी कुमार, तो ये नकेनवाद में आते हैं आपके, इन्हीं के नामों के जो प्रथम वर्ण है उससे ये बना है। परिंदे कहानी के लेखक निर्मल वर्मा जी हैं, विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए प्रेमचंद के किस उपन्यास को ग्रामीण जीवन और कृषक संस्कृति का महाकाव्य कहा जाता है? प्रेमचंद के गोदान को ये चीज़ कही जाती है, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर था। मनुष्य की मुक्ति की तरह कविता की भी मुक्ति होती है, ये बात निराला ने कही थी, ये भी हमने अच्छे से डिस्कस किया था। रतिनाथ की चाची उपन्यास किस लेखक का है? तो ये है आपका फणीश्वर, सॉरी नागार्जुन का रतिनाथ की चाची, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है ये कि माया महाठगनी हम जानी पंक्ति किसकी है? तो ये थी माया महाठगनी, कबीर ने ये बात कही है। नेक्स्ट देखिए रति, हास, शोक आदि भावों की गिनती। तो यहाँ पर रति, हास, शोक आदि जो भाव हैं देखिए, जो भी आपके चाहे संचारी भावों के अंतर्गत आता है या फिर अनुभावों के अंतर्गत आता है, ये प्रश्न यहाँ पर पूछा गया था। तो ये जो आपके आते हैं देखिए रति और क्या है, हास, भाव, शोक, तो ये सब के सब क्या है आपके स्थायी भाव हैं। विकल्प नंबर सी इसका क्या होना चाहिए था, सही उत्तर होना चाहिए था। देखिए आप देखते हैं कि किसी श्रृंगार रस का भाव है ना ये स्थायी भाव, तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है आपका, रति आ जाता है। हास आपका हास्य रस का है, शोक आपका जो है करुण रस का है, ठीक है, तो स्थायी भावों के अंतर्गत ये आते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए उदंत मार्तंड किस प्रकार का क्या कह रहे हैं ये, उदंत मार्तंड किस प्रकार का पत्र है? तो ये जो है देखिए, ये भी हमने अच्छे से डिस्कस किया था कि ये आपका क्या है, साप्ताहिक है। ठीक है, विकल्प नंबर सी इसका क्या था, सही उत्तर था। नागरिक प्रचारणी सभा की स्थापना कब हुई थी? नागरिक प्रचारणी सभा की स्थापना अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में हुई थी। विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर था। अनामदास का पोथा उपन्यास किसका है? तो अनामदास का जो पोथा उपन्यास है देखिए, यह है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। ठीक है, इतिहास पर रखिए थे। आषाढ़ का एक दिन रचना के लेखक कौन है? आषाढ़ का एक दिन मोहन राकेश, विकल्प नंबर ए सही उत्तर होगा। खंडहर का तत्सम शब्द क्या होगा? खंडगृह, बिल्कुल सही आंसर है इसका विकल्प नंबर सी। सिक्सटी प्रश्न है देखिए यहाँ पर, चांद का मुंह टेढ़ा है किस कवि का महाका का काव्य है? तो यह मुक्तिबोध का चांद का मुंह टेढ़ा और भूरी भूरी खाक धूलि उन्होंने दो लिखे हैं। य और व व्यंजनों को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं अंतस्थ व्यंजन, इनको भी हमने इसमें किया हुआ था। देखिए निम्न में से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो शुद्ध शब्द होता है आपका तिरसठ, तिरसठ, तार तारेसठ भी नहीं होगा, तिरेठ भी नहीं होगा और तिरसठ भी नहीं होगा, तिरसठ सही आंसर है। दुखी जीवन की कथा रही क्या कहूं आज जो नहीं कहीं, सरोज स्मृति, विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, साठ वर्ष पूरा करने के उपलक्ष्य में होने वाले उत्सव को क्या कहते हैं? हीरक जयंती, ये याद रखिए। हड्डियों में छिपा ज्वर तथा आग हर चीज में बताई गई थी, किस रचनाकार की रचनाएं हैं? तो यह है चंद्रकांत देवताले की, है ना, बहुत प्रसिद्ध रचना है इनकी, हड्डियों में छिपा ज्वर। होरी प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र हैं? तो होरी जो है देखिए, यह आपका गोदान का प्रमुख पात्र होरी। अगला प्रश्न है देखिए यहाँ पर, जो कहूंगा सच कहूंगा संस्मरणात्मक कृति के लेखक कौन है? तो ये है आपके देखिए 67 का जो सही आंसर होगा वो होगा विकल्प नंबर ए, कांति कुमार जैन। ठीक है, वे लड़ेंगे हजार साल रचना कौन सी विधा की है? तो ये है आपका देखिए विकल्प नंबर कौन सा हो जाएगा इसका, 68 का विकल्प नंबर बी हो जाएगा, ये रिपोर्ताज है। ठीक है, किसका रिपोर्ताज है ये? वे लड़ेंगे हजार साल, शिव शिव ऐसा शिव नारायण ऐसा जैसा कुछ नाम है, तो आप एक बार इसको देख लीजिए, पर इसका सही जो आंसर होगा वो रिपोर्ताज ही होगा 68 का। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, फूलों का कुर्ता किसकी कहानी है? तो यह है यशपाल की कहानी, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए, संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? तो ये रामधारी सिंह दिनकर की है। नेक्स्ट प्रश्न है, पद्मावत की भाषा क्या है? तो ये थी आपकी अवधि भाषा, ये हम सब लोग जानते हैं। हम कौन थे, क्या हो गए और क्या होंगे अभी, आओ विचारें मिलकर आज ये समस्याएं सभी। तो भारतेंदु मैथिली शरण गुप्त की ये प्रसिद्ध पंक्तियां हैं भारत भारती से। ठीक है, यहाँ पर कुरु कुरु स्वाहा किसका उपन्यास है? देखिए अगला प्रश्न है, तो ये है मनोहर श्याम जोशी, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। बीती विभावरी जागरी अंबर पनघट में डूबो रही ताराघट उषा नागिरी, तो ये है जयशंकर प्रसाद की प्रसिद्ध पंक्तियां। सरकार या कोई संस्था अपनी किसी नीति, निर्णय, प्रस्ताव या आदेश को जनसाधारण तक पहुंचाने के लिए पत्र पत्रिकाओं में जो सूचना देती है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे प्रेस, देखिए यहाँ पर इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, प्रेस विज्ञप्ति, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए, लोकसभा स्पीकर शब्द शब्द निर्माण की दृष्टि से कैसा है? तो देखिए लोकसभा स्पीकर, तो ये आपका आ जाएगा आपका किस तरीके का है ये देखिए, सामान्य या फिर अर्ध पारिभाषिक। तो मेरे हिसाब से जो आपका अर्ध पारिभाषिक भी हम इसको नहीं ले सकते, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होना चाहिए। एग्जैक्ट हालांकि मैं आपको नहीं बता पा रहा हूँ यहाँ पर, तो आप इसको देख लीजिए कि इसको मेरे अनुसार इसका विकल्प नंबर डी सही उत्तर होना चाहिए। नासिकेतोपाख्यान के रचयिता कौन है? तो यह है सदल मिश्र, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। मानक हिंदी का मूल आधार कौन सी बोली है? मानक हिंदी जो है देखिए आपका खड़ी बोली, जिसको हम आज उसका परिनिष्ठित किया हुए हैं। टुकड़े टुकड़े दास्तान किस निबंधकार का निबंध संग्रह है? तो ये हमने डिस्कस भी किया था इसको, अमृतलाल नागर। चलिए अगला प्रश्न देखिए, नहीं पराग नहीं मधुरमदी नहीं विकास ही काल अली कली ही सुबंधियो आगे कौन हवाल। तो यह है बिहारी जयसिंह के लिए उन्होंने ये कही थी। कीर्तिलता के रचनाकार कौन है? विद्यापति, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, मुझे चांद चाहिए किस विधा की रचना है? तो यह है आपका उपन्यास सुरेंद्र वर्मा का, ठीक है। गीदड़ शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो इसमें ई प्रत्यय लग जाएगा आपका, गीदड़ी हो जाएगा, ये विकल्प नंबर सी सही होगा। चरते हुए को देखकर हम लोग मंत्रमुग्ध हो गए, मृग समुदाय, मृगवृंद, मृगमाला, मृगयूथ। तो विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होना चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से रीति सिद्ध कवि कौन है? तो रीति सिद्ध है आपके बिहारी, घनानंद आपके रीति मुक्त थे, केशव और चिंतामणि आपके रीति बद्ध हैं। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर देखिए, प्रेमचंद की ईदगाह कहानी का नायक कौन है? तो ये था हामिद, विकल्प नंबर बी सही उत्तर था। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भक्तिकाल का समय निर्धारित किया है। तो भक्तिकाल का जो समय था देखिए संवत तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ विक्रमी संवत तक, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर था, ठीक है। जलवा कहानी के कहानीकार कौन है? तो जलवा जो कहानी है देखिए अट्ठासी जो प्रश्न है यहाँ पर, उसका सही उत्तर होगा फणीश्वरनाथ रेणु, विकल्प नंबर ए इसका एग्जैक्ट होगा। मलबे का मालिक कहानी के रचनाकार मोहन राकेश, बहुत बार ये रचना पूछी जाती है। मुझे तुम्हारा साथ मिला कविता किस कवि द्वारा लिखित है? जो 90 प्रश्न है देखिए नाइन्टियथ है ना, इसका जो सही उत्तर होगा गजानन माधव मुक्ति बोध। चितवन की छाह किसका निबंध संग्रह है? तो यह विद्यानिवास मिश्र का प्रारंभिक इनका निबंध है। स्थूल का विपरीतार्थक शब्द, स्थूल का सूक्ष्म के प्रति विद्रोह, तो ये आपने वहां से समझना था इसको, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर था। भूगोल का विपरीतार्थक, तो ये आपका खगोल, विकल्प नंबर ए इसका भी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए नाइन्टी फोर्थ, निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? और ये मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये शब्द बहुत बार पूछा गया है, इसको आपने ठीक करना है, श्रृंगार, विकल्प नंबर बी वाला इसमें सही हो जाना था। निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? अतिथि, जिसमें दोनों छोटी की मात्राएं लगी हों। शुरू में किस उपन्यास का पठन सुख लेने के लिए लोगों ने हिंदी पढ़ना सीखा था? तो ये चंद्रकांता संतति था, देवकीनंदन खत्री का, ठीक है, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर था। पुरानी हिंदी को किस भाषा का समानार्थक? तो यह अपभ्रंश, विकल्प नंबर बी सही उत्तर था। नेक्स्ट देखिए अट्ठानवे, या लखुटी अरु कामरिया पर राज तिहुपुर की ताजी डारों, इस पंक्ति की रचना किसने की है? तो इस पंक्ति के जो रचनाकार हैं देखिए ये हैं रसखान, और ये पंक्ति मैंने आपको बताई थी।
कल सुनना मुझे किस कवि का कविता संग्रह है? तो यह है सदामा पांडे धूमिल जी का कविता संग्रह। शबानों को मिलता दूध, वस्त्र भूखे बागलक अकुलाते हैं, माँ की हड्डी से चिपक ठिठुर जाड़े की रात बिताते हैं। तो ये हैं आपके रामधारी सिंह दिनकर की प्रसिद्ध पंक्तियाँ। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर देखिए, ये सोचकर कि दरख्तों में छांव होती है, यहाँ बबूल के साय में आके बैठ गए। तो ये हैं आपके दुष्यंत कुमार जो आधुनिक गजलकार माने जाते हैं। इसका सही आंसर था विकल्प नंबर बी। सांप लघु कविता है, देखिए ये किसकी है? ये है आपके अज्ञेय की। सांप तो सभ्य तो हुए नहीं, नगर में बसना भी नहीं आया। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए 103, अवधि, बघेली, छत्तीसगढ़ी और ये बोलियां हिंदी में किस वर्ग के अंतर्गत आती हैं? तो ये पूर्वी हिंदी की बोलियां थी। ठीक है, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर था। राजभाषा विभाग स्वतंत्र रूप से किस सन में कार्य करने लगा? तो राजभाषा विभाग जो देखिए स्वतंत्र रूप से काम करने लगा है, ये होगा आपका विकल्प नंबर सी 1975 में। अगला प्रश्न है देखिए, हिंदी पोर्टल वेब दुनिया कहाँ से शुरू हुई थी? तो मेरे हिसाब से दोस्तों इसका जो उत्तर होना चाहिए था बी या सी में से, या फिर कुछ अलग है तो आप उसको भी बता सकते हैं। तो इसका क्या उत्तर है यहाँ पर मैं आपको नहीं बताऊंगा ये, क्योंकि एग्जैक्ट मालूम नहीं है। और ठीक वैसे ही एक सौ छठा जो प्रश्न है देखिए, पारिभाषिक शब्दों का अर्थ किस शब्द शक्ति में रहता है? तो I think ये अभिधा शब्द शक्ति होना चाहिए था, लेकिन इसका भी एग्जैक्ट उत्तर मालूम नहीं है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो इसका जो उत्तर था देखिए, वैसे इसका इक्कीस दिसंबर 1960 था, ये यहाँ पर ए इसका सही हो सकता था, एग्जैक्ट इसका भी नहीं है, है ना। तो विकल्प नंबर ए मेरे हिसाब से इसका सही होना चाहिए, अगर दिसंबर से अगर देखा जाए तो 1961 हो सकता था। नेक्स्ट है देखिए यहाँ पर ईहा मृग किसका भेद था? तो ये आपके रूपक के भेद हैं। ठीक है, रूपक के मैंने आपको 10 भेद बताए थे। कॉमेडी का मूल भाव क्या है? तो कॉमेडी का मूल भाव है आपका हास्य। ठीक है, विभावानुभाव संचारी संयोगाद रस निष्पत्ति किसकी परिभाषा है? तो ये रस की परिभाषा है, इसको भी हमने बहुत बार डिस्कस किया था। अगला प्रश्न है यहाँ पर देखिए 111वां, रंग निर्देश से क्या अभिप्राय है? रंग निर्देश से नाटक लिखने के निर्देश, विकल्प नंबर सी आपका सही उत्तर होना चाहिए था। अमृतलाल नागर के जीवनी परक उपन्यास खंजन नैन में किसके जीवन का चित्रण किया गया है? खंजन नैन, नैनों की बात जब आएगी तो सूरदास जो अंधे थे उसको आपने ऐसे याद रखना था। स्नेह निर्जर बह गया है, रीत ज्यों तनु रह गया है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर देखिए, प्रीत का बयान कविता किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये थे आपके नागार्जुन जी की ये प्रसिद्ध कविता है प्रीत का बयान। टिप्पण या टिप्पणी का अंग्रेजी में पर्याय आपका प्रेसी नोट राइटिंग होता है, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। आदिकाल को सिद्ध सामंत काल किसने कहा था? तो ये राहुल सांकृत्यायन जी ने कहा था, विकल्प नंबर सी सही था। एक सौ सत्रहवां है देखिए, उसने कहा था कहानी में किस शहर की भीड़ भरी गलियों का चित्रण है? तो अमृतसर, अमृतसर। वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती किस विधा की रचना है? तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का नाटक है, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर था। प्रिय प्रवास में किस समय का चित्रण है? देखिए तो इसमें संध्या का समय था, यह सिंपल सा था, इसकी शुरुआत ही ऐसी थी कि दिवस का अवसान समीप था, गगन था कुछ लोहित हो चला, ठीक है, तो संध्या का इसमें जिक्र था।
एक सड़क सत्तावन गलियां उपन्यास के लेखक तो कौन है? देखिए ये ये आपके कमलेश्वर, एक सड़क सत्तावन गलियां। तो यहाँ पर आपका जो हिंदी वाला पोर्शन है वो लगभग कंप्लीट हो जाता है। अगर हिंदी वाले पोर्शन में कुछ एक गलतियां हो गई हों या कुछ एक में जो डाउट्स हों, आपको उत्तर अगर मालूम है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर वो चीज़ें हमारे साथ साझा कर सकते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं इसके बाद जो दूसरा वाला पोर्शन था हमारा, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें थी और कौन-कौन से प्रश्न इसमें पूछे गए थे। भारत का सबसे पहला जो समाचार पत्र है देखिए वो कौन सा था? एक सौ इक्कीसवां जो प्रश्न है देखिए उसका जो सही उत्तर हो जाएगा विकल्प नंबर ए, बंगाल गजट। अगला प्रश्न है यहाँ पर देखिए, बिहू त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये आपका असम में होता है। 122 का विकल्प नंबर बी हो जाएगा। भारतीय राजनीति में देशबंधु के नाम से किसको जाना जाता है? तो ये चितरंजन दास जी को जाना जाता है। विकल्प नंबर सी सही था। सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? 124वें प्रश्न का उत्तर था आपका अब्दुल गफ्फार खां। ठीक है, डी सही उत्तर होना था। विश्व में किस देश का संविधान सबसे लंबा है? 125वां जो प्रश्न है देखिए इसका उत्तर था विकल्प नंबर बी, भारत। चंद्रनाहन झील किस जिले में स्थित है? देखिए तो ये आपका शिमला में है। चंद्रताल अगर होता तब फिर इसका उत्तर कुछ और हो जाना था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है यहाँ पर देखिए एक सौ सत्ताईसवां साच पास हिमाचल के किस जिले में है? तो एक सौ सत्ताईसवें का जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा विकल्प नंबर डी, चंबा। नेक्स्ट है विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जो जनसंख्या दिवस मनाया जाता है देखिए ये ग्यारह जुलाई को, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव का कार्यकाल क्या है? एक सौ उनतीसवें का भी आपका विकल्प नंबर डी है देखिए पांच वर्ष। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर प्रसिद्ध रोरिच आर्ट गैलरी कहाँ पर स्थित है? तो इसका विकल्प नंबर ए। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए हिमाचल प्रदेश विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो हिमाचल प्रदेश की पहली जो महिला अध्यक्ष थी विद्या स्टोक्स। अगला प्रश्न है देखिए लॉर्ड कर्जन द्वारा प्रसिद्ध शिमला कालका रेल मार्ग का शुभारंभ किया गया था। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी एक सौ तीन, उन्नीस सौ तीन, सॉरी। अगला प्रश्न है देखिए एक सौ तैंतीसवां, अयोध्या शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो अयोध्या शहर जो है देखिए सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर देखिए सौरमंडल का कौन सा ग्रह सूर्य के सबसे निकट है? तो सूर्य के जो सबसे निकट है देखिए ये आपका बुध, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए मैड्रिड किस देश की राजधानी है? तो जो मैड्रिड है देखिए ये आपका विकल्प नंबर एक सौ पैंतीसवें का हो जाएगा बी, स्पेन की राजधानी है ये। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर आईपीएल 2020 का खिताब किस टीम ने जीता था? तो ये जीता था आपका 2020 का मुंबई इंडियंस ने, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए कथकली नृत्य किस प्रांत से संबंधित है? तो कथकली आपका केरल से, केरल प्रांत से एक सौ सैंतीसवें का यहाँ पर हो जाएगा सी। भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्कीस ए संबंधित है, तो एक सौ जो आपका इक्कीस ए जो है देखिए ये आपका विकल्प नंबर बी शिक्षा से संबंधित, सही उत्तर होना था एक सौ एक सौ अठतीस का बी। राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था? एक सौ चालीसवां प्रश्न है देखिए, इसका सही उत्तर होगा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। प्रसिद्ध कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो यह है आपका देखिए कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है यह है विकल्प नंबर बी उड़ीसा में। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न देख लेते हैं एक सौ बयालीसवां, बाबा कांशीराम को पहाड़ी गांधी की संज्ञा किसने दी थी? तो ये था आपका देखिए एक सौ जवाहरलाल नेहरू या महात्मा गांधी, एक सौ तैंतालीस का आपका डी सही उत्तर होगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो दिल्ली चलो का जो नारा दिया था ये दिया था नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने। अगला प्रश्न है देखिए, एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट विश्व कप 2023 का किस देश में खेला जाएगा? तो ये आपका देखिए एक सौ चवालीस में का हो जाएगा विकल्प नंबर डी, भारत में। अगला प्रश्न है यहाँ पर देखिए, मजलिस किस देश की संसद का नाम है? मजलिस किस देश की संसद का नाम है? देखिए यह है आपका ईरान, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, जब भारत आज़ाद हुआ तब इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? एक सौ छियालीसवें छियालीसवें प्रश्न का उत्तर होगा क्लीमेंट एटले, विकल्प नंबर ए सही उत्तर होना चाहिए। एक सौ सैंतालीसवां प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों कि निम्न में से किस क्रिकेटर ने straight from the heart an autobiography नामक पुस्तक लिखा है? तो ये होगा आपका विकल्प नंबर ए कपिल देव। अगला प्रश्न है यहाँ पर देखिए एक सौ अड़तालीसवां, निम्न में से कौन सी लक्षद्वीप की राजधानी है? तो लक्षद्वीप की जो राजधानी है देखिए ये आपकी कावरती। अगला प्रश्न एक सौ उनचासवां, पहाड़ बेगाने नहीं होंगे, तो यहाँ पर है देखिए शांता कुमार, इसका सही उत्तर। और शांता कुमार से अक्सर एक प्रश्न रखा ही जाता है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? ये हमारा आखिरी प्रश्न है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर डी मध्य प्रदेश। तो ये थे 150 के 150 प्रश्न। अगर इन 150 प्रश्नों में मुझसे कुछ गलती हो गई हो या जिनमें कुछ डाउट हो आपको पता है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर उन प्रश्नों को बता सकते हैं और किस तरीके का आपका पेपर हुआ है वो चीज़ भी हमारे साथ आप साझा कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जल्द मुलाकात होगी एक नए वीडियो के।